हेलो जैन दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Naukari तक पे। आज हम बात करने वाले हैं एक्चुअली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेके, चूंकि ग्यारहवीं और बारहवीं का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आज मैंने गया था दरभंगा के डीआरसीसी ऑफिस हैदराबाद में। एक अभ्यर्थी मुझे बोल रहा है, सर आप आ, स्कूल कब जाते हैं, कब पढ़ाते हैं? मेरे दोस्त, आप इतना ही जानो कि आपके लिए हम हमेशा उपलब्ध रहेंगे। मेरे बारे में कौन क्या सोचता है मुझे बिल्कुल मतलब नहीं है। आप मुझे कितना भी उल्टा भी बोल दोगे, मेरे तरफ से आपको दुआ ही मिलेगा। दुआ इट मीन्स ब्लेसिंग्स। भगवान आपको खूब तरक्की करे, आप ऊंचे पायदान पे भी चले जाइए तो इसी तरह हमें प्यार देते रहिए। या आप मुझे अपशब्द बोले या जैसे भी बोले, मैं आपको हमेशा दुआ ही दूंगा, क्योंकि हमारे जिन में ऐसा सिखाया गया है। चलिए अब आते हैं मुद्दा पे। बीपीएससी जो आवश्यक सूचना महिलाओं के लिए भी बात करेंगे, जो एड्रेस के एड्रेस के लेके आप लोग परेशान हैं कि परमानेंट या रेसिडेंशियल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो चल रहा है। आज कंप्यूटर विज्ञान का था ग्यारहवीं से बारहवीं वालों का, आगे नौवीं दसवीं का चलेगा, फिर वन टू फाइव वालों का भी चलेगा। तो तमाम बिंदु पे हम बात करेंगे, इसीलिए आप बने रहिएगा। आपका जो समस्या उस समस्या को देखिएगा और आपको ज्यादा समझ में आएगा। ठीक है, चलिए पहला लेते हैं ये पॉइंट कि सर फर्जी अभ्यर्थी किसको कहेंगे आप? चूंकि आप यूट्यूब पे देखते होंगे फर्जी अभ्यर्थी हो गए बाहर, फर्जी अभ्यर्थी को पकड़ लिया गया। ये फर्जी अभ्यर्थी है क्या, जिसको इंग्लिश में कहते हैं डुप्लीकेट। जैसे आप बताइए 2019 में एसटीईटी का एग्जाम हुआ था, आपको पता है, दो एग्जाम हुआ, मतलब एक बार कैंसिल हुआ फिर पुनः एग्जाम दिया गया। तो उस समय क्या हुआ कि जब फॉर्म भरा गया तो उसके पास या तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं था, फिर भी वो फॉर्म भर लिए, एग्जाम भी पास कर लिए। ऐसे भी अभ्यर्थी थे जिनका बीएड कंप्लीट नहीं है और फिर भी एसटीईटी में बैठ गए। गलती अभ्यर्थियों का नहीं था, ये गलती सिस्टम का था, आखिर वो बैठ कैसे गया? तो वैसे साथी फर्जी माने जाएंगे। ऐसे भी साथी हैं जो एसटीईटी का एग्जाम भी नहीं दिए हैं। आज मैंने देखा है कंप्यूटर कंप्यूटर साइंस में ग्यारहवीं बारहवीं वाले का जो दरभंगा में जो हो रहा था, वहां मैंने देखा। अब बताइए वो बीसीए किए या एमसीए किए, उससे कोई मतलब नहीं, या बीटेक किए हैं, लेकिन वो एसटीईटी भी नहीं दिए हुए दो हज़ार उन्नीस या दो हज़ार ग्यारह का पास भी नहीं है, यहाँ तक कि एसटीईटी का एग्जाम भी नहीं दिए, तो फिर वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कैसे आ सकते हैं? आए हैं तो फिर उनका डॉक्यूमेंट भी ले लिया गया। तो मैं बता दूं वैसे साथी बिल्कुल पकड़े जाएंगे, वो एलिजिबल नहीं है। अगर आपका चयन हो भी जाता है, रिजल्ट भी आपका आ जाता है, तो फिर भी आप लास्ट का जो प्रोसीजर होगा डॉक्यूमेंट मेनली उसमें छांटे जाएंगे। तो ऐसे साथी जो वन टू फाइव में भी शिक्षक बनेंगे तो आप भी सावधान सावधान रहिए। गलत तरीका से अगर डॉक्यूमेंट, कोई भी डॉक्यूमेंट आप बनाए हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट, तो आप फर्जी माने जाएंगे और आप पे एफआईआर होगा और जेल भी होगा और जीवन में बीपीएससी आप नहीं दे पाएंगे।
तो फर्जी तरीके से आपको नहीं घुसना है। ऐसे भी साथी है, लास्ट पॉइंट लेंगे, जो फर्जी डीएलएड डिग्री लेने का प्लानिंग कर रहे हैं। क्योंकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि कि बीएड को बाहर कर दिया, कोई बोलता नहीं किया, कुछ साथी बोल रहे हैं सर आप नहीं बोल रहे हैं, सर आप क्यों नहीं बोल रहे हैं? मैं फिर से हाथ जोड़ता हूँ, आप बताइए जब मैं कुछ बोलूं तो उल्टा गाली देते हैं। मैं किसी पक्ष और विपक्ष के लिए नहीं हूं, मैं निष्पक्ष हूं। एक शिक्षक, आप भी एक शिक्षक बनने वाले हैं, तो मैं बोलूं क्यों ना, मैं वकील हूं। जब मैं बोलता था तो एक गाली देगा तो एक अच्छा बोल रहा है, तो कुछ दिन में क्लियर तो हो ही जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी। तो और भी यूट्यूबर की तरह हम अब, मुझे ऐसा डर लगता है क्योंकि यूट्यूब भी एक गंदा तरीका हो गया है, तो माफी चाहेंगे, हम इस मुद्दा पे बिल्कुल नहीं बोल पाएंगे। जो सूचना होगा कि बीएड को लिया गया नहीं लिया गया, क्या हुआ, ये आपके सामने हम रखने का प्रयास करेंगे। लेकिन अभी क्या होगा, बीएड बाहर हो गया या नहीं होगा, लिया जाएगा, हम कुछ नहीं बोलेंगे। इसके लिए हमें क्षमा चाहेंगे। आप ही लोग समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, आपस में बयानबाजी करते रहिए, इस चीज से मुझे वंचित कीजिए। लेकिन अतुल प्रसाद जी ने कहा जिनका डीएलएड भी डिग्री है, जो बीएड किए हुए हैं, डीएलएड भी किए हुए हैं, तो वो सुधार में डीएलएड का डिग्री लगा सकते हैं। तो सुनने में आया कि डीएलएड फर्जी तरीके से दूसरे राज्य से लिया जा रहा है, तो ऐसी गलती मत कीजिए, पकड़े जाइएगा, जीवन नरक हो जाएगा, क्योंकि बीपीएससी अब टाइट हो गया है। सावधान हो जाइए आप। क्यों, कैसे पकड़ाइएगा, देखिए अगर आप सीटेट का एग्जाम दिए होंगे तो हो सकता है या तो बीएड के आधार पर सीटेट दिए हो या डीएलएड के आधार पर सीटेट दिए हो, है ना। और एक ही सेशन में आप बीएड और डीएलएड कैसे ले सकते हैं? जब आप सीटेट का फॉर्म भरे होंगे तो वहां पूछता है डीएलएड किए या बीएड, तो जब आपने बीएड के आधार पर सीटेट किया तो फिर डीएलएड कैसे घुसा दिया आप, तो फंस जाइएगा। यही फर्जी हुआ। दूसरा, पिता या माता या स्पेस का प्रॉब्लम हो गया तो आप क्या करें? क्योंकि अभी मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ऐसा देख रहा था, तो देखिए अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर किन्हीं के पिता के नाम में एक लेटर छूट गया, जैसे मेरे पापा का नाम श्री महेश प्रसाद है, महेश में ई छूट गया मान लीजिए, तो आप क्या करें, है ना। या डॉक्यूमेंट या फॉर्म भरने में ई छूट गया आपका, सभी डॉक्यूमेंट में सही है, फॉर्म भरने में आपका जो बीपीएससी का फॉर्म डाले उसमें ई छूट गया, या स्पेस, जैसे मेरे पापा का नाम महेश प्रसाद है तो महेश और प्रसाद के बीच में स्पेस होना चाहिए, तो स्पेस का दिक्कत हो गया, स्पेस नहीं दिया गया, तो इस सब का प्रॉब्लम है। तो आप एक काम कीजिए, एक ही काम कीजिए, आप अपने जिला के कोर्ट में जाके शपथ पत्र बनवा लीजिए, सभी डॉक्यूमेंट ले जाके, और उस एफिडेविट को जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो वन टू फाइव वाला भी या नौवीं दसवीं का जो होने वाला है, तो आप उसमें कहिएगा सर ये गलती से मिस्टेक हो गया, आप ये एफिडेविट ले लीजिए। तो ये मेरा एक अपना विचार है, ऐसा कोई अतुल प्रसाद जी नहीं बोले हैं, मैं अपना विचार दे रहा हूं बचने का। तो आप अपना कोर्ट से एफिडेविट बना लीजिएगा, इससे कुछ समाधान हो सकता है। ठीक है, आगे देखिए, डॉक्यूमेंट्स, जो भी डॉक्यूमेंट्स अभी देखिए ग्यारहवीं बारहवीं का होगा, कल से एक दो परसों से आपका नौवीं दसवीं का चलेगा। तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में बोला गया, तीन फ़ाइल रखिए, एक में ओरिजिनल पूरा डॉक्यूमेंट, हम बाबा बोल रहे हैं जो डॉक्यूमेंट आपने बीपीएससी टीआरई का जब आपने फॉर्म भरा, जितना भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया वही डॉक्यूमेंट लेके जाना, बाद बाकी फालतू मत ले जाइए। पापा का आधार कार्ड, मम्मी का आधार कार्ड, पापा का पैन कार्ड, ऐसे भी साथी मिले, क्यों ले जाइएगा आप? समझाना मेरा कर्तव्य है। जितना डॉक्यूमेंट अपलोड किए बीपीएससी के फॉर्म में ऑनलाइन में, उतना ही ले जाना, मैंने लिखा है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट्स में दो कॉपी, दो कॉपी अभी से रख लीजिए, यानी आप तीन फाइल, आपके घर में फाइल है ना, बताना पड़ता है, ऐसा तीन फाइल, एक में सभी original document, Aadhaar card, photo, matric, inter, BEd, DElEd, CTET, STET, BTET जो भी है, आवासीय, जातीय, आय, ओरिजिनल, और इसी का ये ओरिजिनल हो गया। अब ऐसा दो फाइल और रखिए, दो फाइल। देखिए हम थोड़ा बेस में जाएँगे, बेस में तो जाएँगे हम सब, जिससे कि आप भी कहेंगे पृथ्वी से समझाते हैं। देखिए मेरे पास तीन फाइल है, तीन फाइल, एक में ओरिजिनल रखे, ओरिजिनल का ही दो में फोटो कॉपी रखना है, सभी डॉक्यूमेंट का फोटो कॉपी दो, और, और सभी डॉक्यूमेंट पे नीचे में अपना साइन कर दीजिएगा, आधार कार्ड सबका फोटो कॉपी दो फाइल, ये दोनों फाइल आपको विभाग ले लेगा और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का फाइल आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने लिखा है डॉक्यूमेंट्स का दो कॉपी, फोटो कॉपी रख लीजिएगा और एक ओरिजिनल गिन के। और एक काम और कीजिएगा, जो बच्चे गलती कर रहे हैं, जब भी डॉक्यूमेंट रखते हैं तो एक पन्ना फोटो कॉपी वाला ऊपर में अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, address, date of birth, mobile number सभी फाइल में लिख के रख दीजिएगा, कभी आपका डॉक्यूमेंट गुम नहीं होगा, ठीक है, मिलाने में आसान होगा, ये बुद्धिमत्ता है। चलिए अब चौथा देखिए, जाति आय आवासीय अपलोडिंग सही से नहीं हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, जब साइबर कैफे में अपलोड कर रहे थे आप, तो जाति जहाँ पे अपलोड करना वहाँ आय प्रमाण पत्र अपलोड हो गया, जहाँ आय करना वहाँ आवासीय हो गया, तो ये बीपीएससी विभाग को ही पता चल गया ये आपकी मिस्टेक हुई है। लेकिन फिर भी आप नहीं घबराना है, आप सभी डॉक्यूमेंट लेके जाना सभी अच्छे से, ठीक है। एक ये भी आ रहा है कि गलत इशू डेट, गलत इशू डेट यानी जो जैसे कि जाति का इशू डेट होगा, इशू डेट निर्गत कब हुआ, तो गलत इशू डेट आपने अपलोड कर दिया। आवासीय जाति है आपका सही अपलोड हुआ है, लेकिन इशू डेट में आपको मौका दिया गया था कि इशू डेट सुधार लीजिए, सर्टिफिकेट नंबर सुधार लीजिए, मौका दिया गया था त्रुटि सुधार का, लेकिन वीडियो देखते नहीं आप। तो अब क्या कीजिएगा, फिर हम बोलेंगे गलत हो गया, तो आप कोर्ट से, अपने जिला के कोर्ट से एफिडेविट बनवा लीजिए। कैसे बनेगा, सभी डॉक्यूमेंट लेके जाना, वकील से बात करना, बना के रख लेना, वो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ले जाना, बस आप यही कर सकते हैं। क्योंकि सुधार का मौका दिया गया, आप मिस्टेक किए।
सावधान हो जाइए भैया, कौन सावधान होंगे भाई, ये मैंने लिखा है। इसके लिए गलत तरीके से मत डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना। गलत तरीके से डॉक्यूमेंट अगर लिए हैं या कुछ भी फर्जीवाड़ा किए हैं तो सावधान हो जाइए, नहीं तो मत जाना, नहीं तो आपका एफआईआर होगा। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये सब विभाग बोला है बस। सातवां, प्रोविजनल, बहुत सारे के, बहुत सारा ऐसा भी है जिनका बीएड का, बीएड का अभी तक प्रोविजनल मिला है, ओरिजिनल नहीं मिला, तो फिर भी आप बिल्कुल मत घबराना। प्रोविजनल अपलोड किए हैं ना तो प्रोविजनल ही लेके जाना, बिल्कुल काम चल जाएगा। जब हो जाए तो आप यूनिवर्सिटी जाके बोलना, सर ऐसा ऐसा मुझे बीपीएससी के द्वारा हम शिक्षक बनने वाले हैं तो हमें ओरिजिनल की जरूरत है, और आप यूनिवर्सिटी से निकाल लीजिए। लेकिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय कोई दिक्कत आपको नहीं होगी, ठीक है। प्रोविजनल ही लेके जाना, किसी यूट्यूब की बात मत मानना, और फर्जी डीएलएड डिग्री मत ले जाना, ये तो बता ही दिए। और लास्ट में मैंने लिखा है नोट में, महिला के लिए, महिला साथी घबरा गई है, जब बोल दिया गया है महिला एड्रेस को लेके मत घबराइए। यानी आप मान लीजिए कोई दरभंगा की बेटी है, शादी हो गया मुजफ्फरपुर के लड़के से, या कोई बिहार की बेटी है, शादी हो गया दिल्ली के लड़के से, तो आप बिहार की बेटी है ना, कोई दिक्कत नहीं। बस आपको बोला गया था कि आपका आवासीय जो है पिता के एड्रेस से, यानी मायके से होना चाहिए। तब क्या दिक्कत है, आवासीय तो है ना पापा के एड्रेस से। हाँ, ये अलग बात है कि आधार कार्ड में आपका दिल्ली का एड्रेस है, क्योंकि आपका दिल्ली शादी हो गया या आपका शादी मुजफ्फरपुर चला गया, तो शादी के बाद तो पति का एड्रेस आधार कार्ड में डलवा लेते हैं। बिल्कुल मत घबराना, कोई दिक्कत नहीं होगी महिला को, बिंदास रहिए आप, बस आवासीय आपके साथ होना चाहिए, ठीक है। तो एड्रेस के लेके बिल्कुल ना घबराएं, समझ गए मेरी बहना। चलिए, यही बात था, आवश्यक सूचना मुझे देना, देना था। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, जिससे कि आपको अच्छा लगे, क्योंकि कोई भी चीज तो हम बताते हैं तो ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास करते हैं और हम समय निकाल के वहां जाते हैं, ऐसा नहीं है हम, मैं कोई पत्रकार नहीं हूं, मैं एक पढ़ाता हूं, खुद पढ़ता हूं, तब आपको बताता हूं, है ना। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा। और एक बात लास्ट में सूचना और दे दें, कट ऑफ आप लोग बोल रहे थे ना, तो कट ऑफ, कट ऑफ पे वीडियो कल, कल आ जाएगा। तो आप लोग Naukari तक में कम्युनिटी लगा होता है, कम्युनिटी में आज डाल देंगे तो आप लोग सही से, भगवान गलत मत करना, कम्युनिटी में मैं पोस्ट लगा दूंगा कि वन टू फाइव में आपका कितना बन रहा है, तो आप सही से पोल कर दीजिएगा, ठीक है। सभी पोल पे क्लिक कीजिएगा, इक्यावन से पचपन, पैंतालीस से कम किस, कितना बन रहा है, प्लीज सही से पोल कीजिएगा, बिना निवेदन है। इसके बाद हम कटअप पे वीडियो लाएंगे। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।